जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आज के इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे जीके जीएस के 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके पिछले कई सालों के एग्जाम में काफ़ी बार जो है वो रिपीट होते रहते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपको केवल एक चीज़ बताना चाहूँगा कि डेली रात को आठ बजे हमारे चैनल पर एक वीडियो आती है जीके जीएस की, जिसमें हम केवल आपको वही क्वेश्चंस लेकर आते हैं जो कि आपके एग्जाम में आ चुके होते हैं या फिर आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। और दोस्तों, यह है मेरा WhatsApp number eight two seven two zero two double nine one two. अगर आपके पास में कोई भी इंडियन आर्मी का क्वेश्चन पेपर है तो हमें आप इस व्हाट्सअप नंबर पे भेज सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन यानी कि आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number one, where is the headquarters of NATO? NATO का मुख्यालय कहाँ है? ठीक है, तो आपको बताना है कि नाटो का मुख्यालय कहाँ है, लेकिन उससे पहले मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या नाटो की फुल फॉर्म आपको पता है? अगर नहीं पता है तो सुन लीजिए। नाटो की दोस्तों फुल फॉर्म होती है नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन इसकी फुल फॉर्म होती है। और नाटो की स्थापना हुई थी दोस्तों चार अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। नाटो जो है दोस्तों वो एक सैन्य संगठन है। ठीक है, तो दोस्तों नाटो का मुख्यालय कहाँ पर है, इस क्वेश्चन में ये आपसे पूछा गया है। तो नाटो का जो मुख्यालय है दोस्तों वो है आपका ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टू। और क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया? Which viceroy did the partition of Bengal in nineteen zero five? ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो बंगाल का जो विभाजन हुआ था वो उन्नीस सौ पाँच में हुआ था, ये आपको क्लियर हो गया है। अभी क्वेश्चन ये है कि वो जब विभाजन हुआ था दोस्तों, बंगाल का पार्टीशन हुआ था, तो उस समय वायसराय कौन था? ठीक है, मतलब किस वायसराय के शासनकाल में बंगाल का जो है वो विभाजन कर दिया गया था। तो क्वेश्चन नंबर टू का दोस्तों सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी लॉर्ड कर्जन। ठीक है, ओके, अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थ्री। और बहुत ज़्यादा दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। PT Usha is related to which game? PT Usha किस खेल से संबंधित हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का दोस्तों सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी एथलीट। ठीक है, पीटी उषा क्या है? एक एथलीट हैं। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number four. Who was the first Muslim president of Indian National Congress? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए। तो दोस्तों आपको बता दूं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे उनका नाम था बदरुद्दीन तैयब जी। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर पाँच है दोस्तों, where is the capital of Afghanistan? Afghanistan की राजधानी कहाँ है? ऑप्शंस हैं आपके तेहरान, रियाद, इस्लामाबाद और काबुल। तो अफगानिस्तान की राजधानी है दोस्तों काबुल में। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स और छह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, पेंसिल की लीड किसकी बनी होती है? Lead pencil is made up of. तो दोस्तों पेंसिल की जो लीड होती है वो बनी होती है ग्रेफाइट की। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा option B graphite. Next question है हमारा question number seven, where is the headquarters of World Bank? विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों विश्व बैंक का मुख्यालय है वॉशिंगटन डीसी, यूनाइटेड स्टेट यानी कि अमेरिका में। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट। आठ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, the world's largest fresh water lake is. विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? तो दोस्तों वर्ल्ड की जो सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है वो है सुपीरियर झील। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, question number nine. Nine number question है आपका, on which river Tehri dam is constructed? Tehri बांध किस नदी पर बना हुआ है? ऑप्शन हैं आपके महानदी, भागीरथी नदी, कृष्णा नदी और रावी नदी। तो दोस्तों टेहरी बांध जो बना हुआ है वो किस नदी पर बना हुआ है ये आपको बताना है। तो टेहरी बांध बना हुआ है दोस्तों भागीरथी नदी पर। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number ten, which is the largest fresh water lake of India? Bharat की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो दोस्तों भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? वो है दोस्तों वुलर झील। और वुलर झील है कहाँ पे? वुलर झील है दोस्तों जे एंड के यानी कि जम्मू और कश्मीर में। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number eleven, in which Indian state is Kanchenjunga located? Kanchenjunga Bharat के किस राज्य में स्थित है? तो कंचनजंगा कहाँ पर है दोस्तों? सिक्किम में। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twelve, in which state is the Nathula pass located? Nathula दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा दोस्तों कहाँ पर है? सिक्किम में स्थित है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा।
अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले मैं आपको दोस्तों एक चीज़ बता देना चाहता हूँ। देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो क्वेश्चंस हैं आप इनको हल्के में ना लें। हो सकता है ये क्वेश्चंस आपको सरल लग रहे हों, लेकिन दोस्तों मैं खुद आर्मी में हूं और मुझे पता है, मैंने काफ़ी सारे पेपर को जो है वो होते हुए अपनी आंखों से देखा है, बहुत सारे पेपर्स के लिए, ठीक। और पिछले तीन साल से आपके लिए आर्मी के रिटन एग्जाम की तैयारी भी करा रहा हूँ, तो मुझे बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है दोस्तों आपके एग्जाम के पैटर्न के बारे में, ठीक है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जिस क्वेश्चन को आप सिंपल समझ रहे हैं वही क्वेश्चन आपके लिए एक दिन आपके रिटन एग्जाम में रखे हुए मिलेंगे, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन सिंपल नहीं है, जो मैं लेकर आता हूं सभी क्वेश्चन आपके पिछले कुछ सालों के जो है दोस्तों एग्जाम में रिपीट हो चुके होते हैं, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखा करें और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। और पीडीएफ फाइल कहाँ से डाउनलोड करेंगे? हमारे Telegram Channel से, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, which instrument use to measure atmospheric pressure? वायुमंडलीय दाब मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों वायुमंडलीय दाब मापने के लिए बैरोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। चौदह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, which of the following is also called by the name of lungs of earth? निम्नलिखित में से किसे पृथ्वी के फेफड़े के नाम से भी पुकारा जाता है? तो दोस्तों पृथ्वी के फेफड़े के नाम से पुकारा जाता है अमेजन रेन फॉरेस्ट, यानी कि अमेजन वर्षावन को। तो ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। In eye donation which part of the eye is transplanted in the patient? नेत्रदान में रोगी में आंख के किस भाग का प्रतिरोपण किया जाता है? ठीक है, तो जब हम नेत्रदान करते हैं, ठीक है, तो जो हमारी आंख का कौन सा भाग है जिसका ट्रांसप्लांट किया जाता है? तो दोस्तों वो होती है कॉर्निया। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। दोस्तों वीडियो को फिनिश करने से पहले आपको बता दूं कि जो भी वीडियो मैं बनाता हूं उसकी पीडीएफ फाइल आपको तुरंत वीडियो के पब्लिश होने के बाद में हमारे Telegram Channel से मिल जाती है, और वो भी आंसर की के साथ में, ठीक है। तो यह है दोस्तों ये पीडीएफ, इसको आप बिल्कुल बढ़िया बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।